नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका SM army classes YouTube channel पर। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं आर्मी एग्जाम के अंदर आने वाले जीके, साइंस, मैथ और रीजनिंग के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का एक मॉडल पेपर, जिसके अंदर हम पूरे 25 क्वेश्चन लाए हैं। और अगर आप भी Indian army के एग्जाम की तैयारी करते हो तो ये सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। नए हो इस चैनल पर सब्सक्राइब करना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चलिए शुरू करते हैं। एक ज़रूरी सूचना, अगर आप 50 क्वेश्चनों का मॉडल पेपर देना चाहते हो तो नीचे दिए गए लिंक या डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, वहाँ जाकर आप मेरे गूगल अकाउंट से आप चेक कर सकते हो। उसके अंदर पूरे 50 क्वेश्चन हैं और उसके आंसर भी नीचे दे रखे हैं, तो वहाँ से भी आप अपना मॉडल पेपर दे सकते हो। उसके आंसर नीचे हैं तो आप पहले मॉडल पेपर दो, फिर अपने क्वेश्चन आंसरों का मिलान कर सकते हो। चलिए शुरू करते हैं। पहला पार्ट है अपना सामान्य ज्ञान का, और पहला क्वेश्चन है कि भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया की कौन सी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। ठीक है, यानी दुनिया की जो टॉप अर्थव्यवस्था आती है उनमें भारत का नंबर कौन सा है। चार ऑप्शन है, 2, 5, 4 या फिर 6। ठीक है, तो देखो भारत की जो अर्थव्यवस्था इकोनॉमी है या भारत की जो जीडीपी है वो दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी जीडीपी है। तो ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। ठीक है, दुनिया की सबसे बड़ी जो जीडीपी है वो यूएसए की है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की। उसके बाद चाइना का नंबर आता है, फिर जापान, जर्मनी और फिर भारत। अगला क्वेश्चन अपना कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी है। जो सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं उनकी सेवानिवृत्ति यानी रिटायरमेंट की उम्र क्या है। चार ऑप्शन है, 65 वर्ष, 55 वर्ष, 60 वर्ष या फिर 58 वर्ष। ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी रिटायरमेंट की उम्र है 65 साल। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा। और एक चीज़ इसमें याद ध्यान रखना और कि मुख्य न्यायाधीश जो होता है उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र भी 65 साल ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि मुगल काल की राजभाषा कौन सी थी। चार ऑप्शन है, उर्दू, हिंदी, अरबी या फिर फारसी। ठीक है, तो जो मुगल पीरियड था उसके अंदर उनकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी वो फारसी थी। डी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। यानी उनके ऑफिस के या उनके जो सभा होती है उनके सारे कार्यक्रम फारसी भाषा के अंदर होते हैं। अगला क्वेश्चन अपना कि जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है। चार ऑप्शन है, जोजिला, बुर्जिल, बनिहाल या फिर पीर पंचाल। ठीक है, तो इनमें से जो जम्मू से श्रीनगर मार्ग है उसके बीच में कौन सा दर्रा है, तो ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा, बनिहाल दर्रा। ठीक है, अगला क्वेश्चन अपना रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन है, कुश्ती, हॉकी, फुटबॉल या फिर गोल्फ। ठीक है, तो रंगास्वामी एक फेमस ट्रॉफी है जिनका संबंध हॉकी से। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट है अपना दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन है हम्पी, माउंट आबू, द्वारिका या फिर पुरी। ठीक है, तो दिलवाड़ा मंदिर जो जैन धर्म से संबंधित है और ये कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर होगा माउंट आबू, राजस्थान में। ठीक है, राजस्थान के सिरोही जिले में ये माउंट आबू पड़ता है और वहाँ पर दिलवाड़ा का जैन मंदिर है। अगला क्वेश्चन अपना कि भारत में पहली मेट्रो ट्रेन कहाँ शुरू हुई थी? चार ऑप्शन है चेन्नई, दिल्ली, मुंबई या फिर कोलकाता। ठीक है, तो भारत के अंदर जो मेट्रो की शुरुआत है वो 1982 के अंदर हुई थी और कहाँ पर हुई थी? कोलकाता में। डी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। एक चीज़ और याद रखना, दिल्ली की जो मेट्रो है वो 2002 से शुरू हुई थी। ये क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए है कि उड़ीसा राज्य की राजधानी क्या है? चार ऑप्शन है रायपुर, कटक, भुवनेश्वर और पुरी। ठीक है, तो इनमें से उड़ीसा की राजधानी क्या है, इसका आंसर आप मेरे को फटाफट कमेंट बॉक्स के अंदर दो। सेकंड पार्ट अपना साइंस का, और साइंस का क्वेश्चन नंबर 9 है कि आंवले में कौन सा विटामिन होता है? ठीक है, तो आंवला एक खट्टा है, खट्टा फलों की श्रेणी में आता है और खट्टे फलों के अंदर हमेशा विटामिन सी होता है, तो सी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा, विटामिन सी। नेक्स्ट है अपना कि पेड़ों की पत्तियों का हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? चार ऑप्शन है क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोफिल, ल्यूकोप्लास्ट या फिर टोनोप्लास्ट। ठीक है, तो आपने देखा होगा पत्तियों का रंग हमेशा हरा होता है और हरा रंग होता है वो क्लोरोफिल या फिर क्लोरोप्लास्ट की उपस्थिति के कारण। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। इसको हिंदी के अंदर पर्णहरित या फिर हरित लवक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि कार्बन मोनोऑक्साइड का सूत्र क्या है? देखो, कार्बन मोनोऑक्साइड एक जहरीली गैस है जो नीली ज्वाला के साथ जलती है और अपने हीमोग्लोबिन से डायरेक्ट ये कांटेक्ट करती है और इस गैस का जो फॉर्मूला है वो है CO। Option number C अपना राइट आंसर होगा। ठीक है, जबकि CO2 carbon dioxide का है और CH4 methane का फॉर्मूला है। अगला क्वेश्चन अपना, निम्न में से कौन एक प्राकृतिक संसाधन नहीं है? प्राकृतिक संसाधन किसको कहते हैं? जो हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं। चार ऑप्शन है प्लास्टिक, जल, हवा और सूर्य का प्रकाश। ठीक है, तो इनमें से क्या है जो हमें प्रकृति से प्राप्त नहीं होता है? तो ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर होगा प्लास्टिक। बाकी जल, हवा और सूर्य का प्रकाश ये तीनों ही हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं। अगला क्वेश्चन अपना कि इनमें से ध्वनि तरंगें किसमें से नहीं गुजर सकती है? चार ऑप्शन है ठोस, निर्वात, गैस या फिर द्रव। ठीक है, तो ध्वनि तरंगे इनमें से किसमें यात्रा नहीं कर सकती है? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर होगा निर्वात, यानी वैक्यूम के अंदर ध्वनि नहीं चल सकती है। ठीक है, सबसे ज़्यादा ध्वनि ठोस के अंदर चलती है, उसके बाद द्रव और उसके बाद गैस के अंदर।
अगला क्वेश्चन अपना कि कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। चार ऑप्शन है लाइसोसोम, राइबोसोम, न्यूक्लियोसोम या फिर गाल्जिकाई। ठीक है, इनमें से सुसाइड बैग ऑफ सेल्स किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर होगा लाइसोसोम को, जबकि राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। लास्ट क्वेश्चन है साइंस का कि अंगस्ट्रम क्या मापता है, यानी अंगस्ट्रम किसे मापने की इकाई है। चार ऑप्शन है आवर्ती, तरंग दैर्ध्य, आवर्तकाल या फिर समय। ठीक है, तो इनमें से अंगस्ट्रम इकाई है वेवलेंथ के, ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 16 है मैथ का है कि 4 की घात 3 का होल स्क्वायर बराबर क्या होगा। ठीक है, देखो यहाँ पर अगर कोष्टक के अंदर बाहर अगर पावर दे रखी है तो उसको कैसे सरल करते हैं, बेस 4 ही रहेगा। अगर कोष्टक के बाहर अगर कोई नंबर दे रखा है तो इसको आपस में गुणा कर दो तो ये हो जाएगा 4 की घात 3 दूना 6। अगर ये सवाल होता कि 4 की घात 3 की घात 2 होता तब हमें इसको पहले सरल करना पड़ता, तो ये 4 की घात हो जाता 3 का स्क्वायर 9। ठीक है, दोनों का आंसर अलग अलग होता, लेकिन यहाँ कोष्टक है तो हम आपस में गुणा करते हैं तो 4 की घात 6 यानी ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि 900 रुपये का 4% वार्षिक दर से एक वर्ष 4 माह का साधारण ब्याज क्या होगा। ठीक है, देखो मूलधन दे रखा है, दर दे रखी है, समय भी दे रखा है, हमें ब्याज पता करना है। तो ब्याज के लिए कौन सा फॉर्मूला आता है, P into T into R upon 100 बराबर होता है SI। तो P मूलधन दे रखा है 900 रुपये, टाइम दे रखा है 1 वर्ष 4 माह। तो देखो यहाँ पर समय हमेशा पूरा कंप्लीट वर्ष के अंदर होने चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इन सबको महीनों में चेंज करते हैं। तो एक वर्ष में 12 महीने और 4 टोटल कितने महीने हो गए 16, और महीनों का आधार हमेशा 12 होता है तो हम इसको लिखेंगे 16/12 और दर दे रखी है 4% तो 4/100। अगर हम इसको सरल करते हैं तो देखो 2 0 से ये 2 0 कट गए, 4 का भाग 12 में 3 बार और 3 का भाग 9 में 3 बार जाता है। 16 को 3 से गुणा करेंगे तो 48 रुपये उसका ब्याज होगा। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि 923 रुपये को ABC में 6:4:3 के अनुपात में बांटने पर ए का भाग क्या होगा। देखो ए बी और सी में किस अनुपात में बांटना है, 6:4:3, तो कुल कितना हो गया 6 और 4 10 और 3 13। ठीक है, और वास्तव में कुल कितना दे रखा है 923 रुपये। तो बताओ ए का भाग कितना होगा। देखो कुल 13 है, 13 में से ए को कितना मिल रहा है 6, तो 923 में से कितना मिलेगा x, वज्र गुणा कर दो इसको, ये हो जाएगा 13x बराबर 6 इंटू 923, ये 13 गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग में, 13 का भाग 13 7 91, 1 बज गया 13 1 13 71 बार, और 71 को अगर हम 6 से गुणा करते हैं तो 6 1 6 6 7 42, यानी ए का हिस्सा होगा 426 रुपये। ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि p upon q के रूप में संख्या 0.2121212 कंटिन्यू है, ये बराबर होगा। ठीक है, अब देखो अगर कोई संख्या इस तरीके से कंटिन्यू चलती है तो इसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं, जो संख्या रिपीट होती है उस पर बार लगा देते हैं। तो यहाँ पर देखो 1 2 रिपीट हो रहा है तो इस 1 2 पर बार लगा दो, तो ये हो जाएगा 0.12 पर बार। अब बार को कैसे सरल करते हैं, देखो दो संख्या पर बार है तो पॉइंट हटाएंगे तो ये हो जाएगा अपने पास 12/99। अगर एक संख्या पर बार होता तो 9 और 2 पर है तो 99 और 3 पर होता तो 999 होता। ठीक है, यहाँ पर बटा आधार में 100 नहीं आता है इसका। अब अगर हम 12/99 को अगर हम सरल करते हैं तो 3 से कट रहा है ये, 3 चौक 12 और 3 1 त्रिका 9, 3 त्रिका 9, यानी 4/33 ये p बटा q के रूप में लिखा जाएगा। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि 10y बराबर 3y minus 7x बराबर 20 हो तो x का मान क्या होगा। ठीक है, देखो अगर हम यहाँ इसको देखते हैं दोनों को, क्योंकि ये तीनों बराबर है, अगर 10y बराबर है 3y minus 7x बराबर है 20 के, तो ये दोनों बराबर है और ये दोनों बराबर है और ये दोनों भी बराबर है। तो यहाँ पर 10y किसके बराबर हो जाएगा 20 के, 0 से 0 कट गया तो y की वैल्यू कितनी आई 2। अब अगर हम इस समीकरण को देखते हैं कि 3y minus 7x बराबर है 20, यहाँ पर y की वैल्यू 2 रख दो तो ये हो जाएगा 3 दूना 6 माइनस 7x बराबर है 20, ये प्लस का 6 इधर आएगा तो माइनस का 6 हो जाएगा, तो माइनस का 7x बराबर 14। ठीक है, 7 से 14 करता है दो बार, तो माइनस एक्स बराबर 2, ये माइनस यहाँ जाएगा तो x की वैल्यू क्या होगी -2। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि यदि त्रिभुज ABC में AB बराबर AC हो और B बराबर 70 डिग्री हो तो A का मान क्या होगा। देखो यहाँ पर एक त्रिभुज है, इसने कहा कि ये A है, ये B है और ये C है। इसने कहा AB बराबर है AC के, यानी ये दोनों भुजाएं बराबर है, और किसी त्रिभुज की अगर दो भुजाएं बराबर हो तो वो त्रिभुज कौन सा होता है, समद्विबाहु त्रिभुज। अब समद्विबाहु त्रिभुज के अंदर दो भुजाएं बराबर होती है और दोनों कोण यानी ये दोनों कोण नीचे वाले बराबर होते हैं। इसने कहा कोण बी बराबर है 70 डिग्री, तो ये 70 है तो ये भी कितना होगा 70। अब त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हमेशा 180 डिग्री होता है, इनमें से इन दोनों का योग 140 हो गया, यानी बचा कितना है 40 डिग्री। तो कोण ए की जो वैल्यू है वो कितनी होगी 40 डिग्री। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि एक वृत्त की परिधि 308 सेंटीमीटर है तो उसका व्यास कितना होगा। देखो एक सर्किल है वृत्त, ठीक है, और इसकी परिधि दे रखी है 308। वृत्त की परिधि क्या होती है 2 पाई आर बराबर है 308, दो की जगह दो ही रहने दो, पाई की वैल्यू 22/7 इंटू are बराबर है 308, क्योंकि हमें पहले त्रिज्या पता करनी है। हम अगर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो 2 इंटू 22 इंटू are बराबर हो जाएगा 7 इंटू 308।
8, ये दोनों गुणा में भाग में चले जाएंगे, 2 इंटू 22, 2 से जो कटा उसको काट दो तो ये हो जाएगा 154, फिर 2 से काटते तो ये 11 और ये 77, ठीक है। 11 का भाग 77 में 7 बार और 7 को 7 से गुणा किया तो 49, 49, ठीक है। त्रिज्या कितनी आई इसकी है 49, ये रेडियस है। पूछा क्या हमसे, व्यास, ठीक है। तो व्यास क्या होता है, त्रिज्या का दुगुना, तो 49 को 2 से गुणा करेंगे तो 98 उसका व्यास होगा। सी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि अंकिता को एक छाता 280 रुपये में बेचने पर 30 रुपये की हानि होती है तो छाते का क्रय मूल्य कितना होगा। देखो क्रय मूल्य में पता नहीं है, लेकिन उसका विक्रय मूल्य क्या है 280, क्योंकि 280 में बेचा तब उसको हानि हो रही है 30 रुपये की। अब देखो अगर आप यहाँ पर कोई चीज़ को 280 रुपये में बेचते हो फिर आपको 30 रुपये की हानि होती है, तो मतलब आपने उसको ख़रीदा कितने में, ज़्यादा में ख़रीदा होगा, वो ज़्यादा कितना होगा, इसमें ये 30 जोड़ दो विक्रय मूल्य में, तो ये हो जाएगा 310। अब 310 की चीज़ को अगर आप 280 में बेचोगे तो आपको 30 रुपये की हानि होगी, यानी उसका क्रय मूल्य होगा 310। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि निर्देश दिए गए विकल्पों में से वे शब्द चुनिए जो निम्नलिखित अक्षरों से बन सकता है। देखो एक ऑप्शन, एक शब्द दे रखा अपने पास और हमें उन चारों ऑप्शनों में से एक ऑप्शन ढूंढना है जो इन शब्दों का प्रयोग करके इसको बनाया जा सकता है। अगर हम पहला देखते हैं तो देखो EXP तीनों हैं, फिर I, R और E, यानी ये जो पहला वर्ड है यही बन सकता है। अब ये तीनों नहीं बनेंगे, क्यों नहीं बनेंगे, इसका कारण है देखो इसके अंदर एक वर्ड आ रहा है V जो ऊपर कहीं भी नहीं है, और इसके अंदर देखो एक वर्ड आ रहा है M, ठीक है, तो ये M की वजह से ये वाला वर्ड भी नहीं बन सकता। और इसके अंदर अगर हम देखते हैं तो इसके अंदर भी एक वर्ड आ रहा है ऐसा S, ठीक है, जिसकी वजह से ये नहीं बन सकता। तो ऑप्शन नंबर ए अपना यहाँ करेक्ट आंसर होगा। लास्ट क्वेश्चन है कि 10:101 समानुपात 20 अनुपात क्या होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क का है, इसका आंसर आप मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर देंगे कि यदि 10 का अनुपात 101 है तो 20 का अनुपात क्या होगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, नए हो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते किसी एक और नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।